विपक्षी दलों के भी तरफ से उपराष्ट्रपति के लिए उम्मीदवार की घोषणा कर दी गई, जिसमें शरद पवार ने उम्मीदवार की घोषणा की है, जो कि कांग्रेस की नेता मार्गरेट अल्वा को बनाया गया है। मार्गरेट अल्वा के बारे में कुछ आपको जानकारी दे तो मार्गरेट अल्वा का राजनीति से पुराना संबंध रहा है। 80 साल की उम्र में मार्गरेट अल्वा चार बार राज्यपाल एवं पांच बार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी रह चुकी हैं। मार्गरेट अल्वा का जो जन्म मैंगलोर के कर्नाटका में हुआ था, जो कि 14 अप्रैल 1942 को। साथ ही मार्गरेट अल्वा के तीन पुत्र और एक पुत्री भी है। वर्तमान में वो न्यू दिल्ली में रहा करती हैं। उनके चार राज्य के राज्यपाल की बात करें तो गोवा में राज्यपाल रह चुकी हैं, गुजरात में भी राज्यपाल रह चुकी हैं, राजस्थान में भी रह चुकी हैं और उत्तराखंड में भी रह चुके हैं। वहीं ये राज्यसभा मेंबर भी रह चुकी है और लोकसभा से भी चुनाव जीत करके गई हुई है। मार्गरेट अल्वा अपने समय में उस समय के प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी एवं राजीव गांधी के समय में यूनियन मिनिस्टर भी रही हुई हैं। मार्गरेट अल्वा काफी अनुभवी एवं जुझारू नेता के रूप में भी जानी जाती हैं। मार्गरेट अल्वा को विपक्ष को उम्मीदवार बनाने के पीछे कहीं ना कहीं काफी चीजों को देखकर समझकर बनाया गया है। वहीं विपक्ष के तौर पे राष्ट्रपति के लिए यशवंत सिन्हा और उपराष्ट्रपति के लिए आज जो घोषणा मार्गरेट अल्वा की गई है। अब देखना यह है कि कौन उपराष्ट्रपति बन पाता है, ये तो समय तय करेगा।